बट्टा। बट्टा वह छूट है जो व्यापारी द्वारा क्रेता व्यापारी को दिया जाता है और बट्टे होते हैं दो प्रकार के, एक होता है व्यापारिक बट्टा और एक होता है नगद बट्टा। व्यापारिक बट्टा वह छूट है जो उत्पादक या व्यापारी माल विक्रय करते समय सूची मूल्य पर क्रेता व्यापारी को छूट में देता है, मतलब कुछ रकम उसको काट के उस पर वो उसको विक्रय कर सकता है और क्रेता उस पर उसको खरीद सकता है। अब व्यापारिक बट्टे में यह रहता है कि अलग से उसकी कोई क्रेता या विक्रेता के बुक में उसकी कोई एंट्री नहीं होती है। जब हम लिखते हैं जनरल में तो उसमें से ही उसकी रकम को, जो भी उसकी सूची मूल्य रहता है, जिस भी विक्रय मूल्य रहता है, उस पर उस बट्टे को काट के रकम को लिखा जाता है। उस रकम को बोलते हैं शुद्ध रकम या नेट अमाउंट अपन बोल सकते हैं। यहाँ पर इसमें देख सकते हैं कि राम ने श्याम से दस हज़ार सूची मूल्य पर बीस प्रतिशत व्यापारिक बट्टे पर माल खरीदा। अब यहाँ पे वो खरीद रहा है और उसको डिस्काउंट भी मिल रहा है, व्यापारिक बट्टा भी मिल रहा है, ट्रेड डिस्काउंट भी मिल रहा है। तो इसमें हम अलग से दस हज़ार का बीस परसेंट अगर निकालेंगे तो दो हज़ार होगा। दो हज़ार को हम घटा देंगे दस हज़ार से तो आ जाएगा आठ हज़ार। तो उस आठ हज़ार को हम लिखेंगे क्रय खाते में, जहाँ से वो क्रय कर रहा है, और जो राम का जो अकाउंट होगा उसमें जाएगा आठ हज़ार। तो विक्रय में भी वैसी एंट्री होगी, जो भी यहाँ पर क्रेडिट डेबिट होगा उसमें हम आठ हज़ार डालेंगे और विक्रय के खाते में भी हम बीस प्रतिशत घटाकर उसको आठ हज़ार डालेंगे। ठीक है, अब दूसरे टॉपिक पे आते हैं। दूसरा टॉपिक है दान या फिर सैंपल्स के रूप में या नमूने के रूप में दिया गया माल, मतलब चैरिटी या फिर आप उसको सैंपल्स के रूप में बोल सकते हैं। तो जब भी हम अपने व्यापार में से कोई भी अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए नमूने के रूप में जगह जगह जाके बांटते हैं या दान में दे देते हैं, कुछ भी हमने जो भी सामान खरीदा है, जो भी माल है हमारे पास, तो वो हमारा किस में आ जाता है, चैरिटी अकाउंट में, दान खाता में, या फिर हमारा अगर हम नमूने के रूप में बांट रहे हैं, सैंपल्स के रूप में, टीवी में आप लोगों ने देखा होगा प्रचार के लिए सैंपल के रूप में वो लोग देने आते हैं, तो वो हमारा आ जाता है नमूने के रूप में। तो ये इसकी अकाउंट होगी दान खाता डेबिट, नमूने का खाता डेबिट, या फिर donation account, charity account debit और सैंपल्स अकाउंट डेबिट और क्रय खाते से, और जितना भी अमाउंट रहेगा वो अलग-अलग दोनों में जितना भी हम जितने भी रोकड़ का अमाउंट हम निकालें उसमें से भी जितने रोकड़ का सामान निकालें उसको अलग-अलग मद में लिख देंगे। ये एक प्रकार की कंपाउंड एंट्री भी है जो अपन ने पहले पढ़ा था, और ये इन दोनों की एंट्री भी ऐसे ही होगी। अब तीसरा टॉपिक है, उसमें हम आते हैं कि अगर कोई माल चोरी चला गया या चुरा चुरा लिया चोर ने, तो उसकी भी एंट्री होगी लॉस बाय थेफ्ट या फिर लॉस बाय फायर में होगा। मान लीजिए कोई हमारे बिजनेस में से कोई माल चोरी चला गया है तो उसकी एंट्री होगी लॉस बाय थेफ्ट या फिर माल चोरी चला गया। उसी प्रकार अगर हमारा कुछ माल जल गया है तो उसके लिए हम एंट्री करेंगे अग्नि से हानि, और परचेस अकाउंट जो भी रहेगा क्रय खाता वो क्रेडिट हो जाएगा, क्योंकि हमने जो क्रय करके माल रखा था उसी में से हमारा माल जलेगा और उसी में से हमारा माल चोरी भी जाएगा, तो जो भी हमारे परचेज अकाउंट होगा वो हमारा क्रेडिट हो जाएगा।
डूबत ऋण। डूबत ऋण वो राशि है जो देनदार से जिन जिनकी वसूली होने की संभावना ही नहीं रहती है। अगर हमने किसी को पैसे दिए हैं और वो देने में असमर्थ है तो वो पैसे हमारे सारे डूब जाते हैं, वो सारी की सारी राशि डूब डूब गई माना जाता है उसको। इसलिए उसके लिए एक अकाउंट खुलता है डूबत ऋण, बैड डेब्ट्स। मतलब उसमें हमको कोई वो नहीं है, गुंजाइश नहीं है कि हमको उससे पैसा मिलेगा, इसलिए उसको डूबत ऋण खाते में डाल देते हैं। डूबत ऋण की वसूली नहीं भी हो सकती है, आंशिक रूप में भी हो सकती है, या बाद में भी जब हमको लगे कि नहीं होने वाली और फिर वो हो जाए। जब डूबत ऋण की वसूली हमको मालूम है नहीं होने वाली है तो उस समय हम उसकी एंट्री करेंगे डूबत ऋण खाता डेबिट, देनदार का व्यक्तिगत खाता, मतलब बैड डेब्ट्स अकाउंट डेबिट होगा और डेटर्स पर्सनल अकाउंट होगा। मतलब कि जो भी पैसा हमको नहीं मिला, जो डूब गया, वो हम डाल देंगे डूबत ऋण में, और जो भी व्यक्ति है, जो देनदार जिसका नाम है, वो आ जाएगा तुम्हारे देनदार के व्यक्तिगत खाते में। अब दूसरा वाला आता है उसमें कि अगर हमको आंशिक रूप में उसका कुछ पैसा मिलता है, मान लो हमने सौ रुपये दिए हैं या दो हज़ार दिए हैं, उसमें से अगर हमको मान लो पचास परसेंट मिल रहा है, अगर दो हज़ार दिए हैं तो हज़ार हमको मिलेंगे, हज़ार नहीं मिलेंगे। मतलब कि हज़ार जो है हमारा डूबत ऋण में जाएगा और हज़ार हमारा किसमें जाएगा, जो वसूली हो गया, मतलब जो हमको मिलेगा कैश उसमें, तो उसकी एंट्री हो जाएगी डूबत ऋण खाता डेबिट, रोकड़ खाता डेबिट, देनदार का व्यक्तिगत खाता। जितना हमको नहीं मिला, जो हमारे पैसे डूब गए, उसको हम डाल देंगे डूबत ऋण खाते में, और जो हमें पैसे मिल गए हैं उसको हम डाल देंगे रोकड़ खाते में, और देनदार जो हमको देने वाला था उसको हमको दो हज़ार की वसूली करनी थी तो वो पूरे की पूरी दो हज़ार उसमें आ जाएगा। अब तीसरा ये है कि कभी-कभी ऐसा लगता है हमको कि शायद पैसे नहीं मिलेंगे, लेकिन कुछ संभावना ऐसी होती है कि बाद में वो मिल जाता है, तो उसके लिए एक अलग से अकाउंट खुलता है, वो होता है अशोध ऋण की वसूली, डूबत ऋण की वसूली, उसको इंग्लिश में बोलते हैं बैड डेब्ट्स रिकवरी। अब अगर हमको उसका पैसा मिल गया तो क्या होगा, हमारे पास रोकड़ आया तो रोकड़ को हम डेबिट कर देंगे और उसके लिए एक अकाउंट जो खुलेगा वो होगा अशोध ऋण वसूली खाता क्रेडिट। तो जितना हमको मिला वो हम डाल देंगे कैश अकाउंट में, रोकड़ खाते में, और बैड डेब्ट्स रिकवरी अकाउंट मतलब कि अशोध ऋण वसूली खाते में उसी अमाउंट को फिर से डाल देंगे। अब उसके बाद हम आते हैं ड्राइंग्स में। ड्राइंग्स का मैंने पहले भी बताया था कि ड्राइंग्स वो अमाउंट है, वो राशि है जो हम अपने ही बिजनेस से अपने निजी खर्चे के लिए निकालते हैं। वो खर्चा किसी भी प्रकार का हो सकता है, हमारे घरेलू पर्पज़ में हो सकता है, हमारे किसी और रूप में हम उसको निकाल सकते हैं। कभी-कभी ये होता है कि हम पैसे भी निकालते हैं और कभी-कभी हम माल के रूप में भी निकालते हैं। मतलब अगर हमने रोकड़ निकाला है तो हम क्या करेंगे, ड्राइंग अकाउंट को डेबिट करेंगे क्योंकि वो पर्सनल अकाउंट में आ जाता है वो, तो ड्राइंग का जो अकाउंट है वो चला जाएगा हमारा डेबिट। और अगर हमने रोकड़ निकाला है तो रोकड़ को कर देंगे हम क्रेडिट, और अगर हमने माल निकाला है तो माल भी हो जाएगा क्रेडिट। अगर हमने रोकड़ और माल दोनों निकाला है तो ड्राइंग का खाता हो जाएगा डेबिट, आहरण का खाता डेबिट होगा और रोकड़ खाते से और माल के खाते से। ये भी एक प्रकार का क्या है आपका मिश्रित प्रविष्टि ही है, क्योंकि एक डेबिट हो रहा है और उसी के उसमें हो रहे हैं दो अकाउंट क्रेडिट।
अदत्त व्यय, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। सभी व्यवसाय में प्रायः ऐसे खर्चे होते हैं जो चालू वर्ष में कभी-कभी पूरे नहीं हो पाते हैं, हम नहीं दे पाते हैं। जैसे मान लीजिए कि किसी को हमको वेतन देना था पूरे एक साल का, मगर हम उसको 11 महीने का दे पाए, एक महीने का उसका जो है वेतन बच गया, तो वो आ जाएगा आपका अदत्त वेतन में या अदत्त आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस में या अदत्त व्यय में आ जाएगा। हम ये बोल सकते हैं कि इसी वर्ष में जो हमको खर्च देना है, जो खर्च करना है, वो हम नहीं कर पाते हैं, तो वो आ जाता है आपका अदत्त व्यय में, क्योंकि वो साल कंप्लीट होने के बाद दिया जाता है। तो इसमें आ जाएगा, जैसे हम मान लो किसी किसी व्यापारी को या किसी एम्प्लॉय को जो बिजनेस कर रहा है, जो बिजनेस में उसने जो एम्प्लॉयज़ रखा है, उसको एम्प्लॉय को अगर उसको सैलरी देना है, हज़ार रुपये मासिक वेतन उसको देना है और उसने सिर्फ ग्यारह महीने का दिया है, एक साल का नहीं देकर सिर्फ ग्यारह महीने का ग्यारह हज़ार दिया, तो उसमें क्या होगा, एक हज़ार का एक महीने का वेतन उसका बच जाएगा। तो उसकी वो किस में आ जाएगा, आपका अदत्त वेतन में आ जाएगा। तो उसकी जनरल एंट्रीज कैसी होगी, उसकी हम पूंजी प्रविष्टि कैसे करेंगे, salary account debit to outstanding salary account, मतलब वेतन खाता डेबिट एक हज़ार से और अदत्त वेतन खाते से वो भी हो जाएगा एक हज़ार। उसी प्रकार से पूर्वदत्त व्यय होता है। पूर्वदत्त व्यय मतलब अगले साल का भी जो खर्चा हम इसी साल कर देते हैं, जिसका लाभ हमको अगले साल ही मिलेगा, इस साल नहीं मिलेगा, वो आ जाते हैं पूर्वदत्त व्यय में आ जाते हैं। पूर्वदत्त बीमा में हम इंश्योरेंस भी ले सकते हैं, बीमा भी ले सकते हैं और रेंट भी ले सकते हैं, और बहुत सारे ऐसे मदे आएंगे जब आप सवाल बनाना स्टार्ट करोगे। मान लो कि हमको रेंट देना था इस साल का, या हमने दिया, हमने कुछ रेंट दिया है, हमने कुछ किराया दिया है जिसमें कुछ अमाउंट जो है अगले साल से संबंधित है। एक लाख देना था तो उसमें से दस हजार जो है वो अगले साल से संबंधित है, तो वो अगले साल का हो जाएगा, उसको हम पूर्वदत्त किराए में डाल देंगे तो क्या हो जाएगा, पूर्वदत्त किराया अकाउंट डेबिट या प्रीपेड रेंट अकाउंट डेबिट और किराए खाते से, मतलब रेंट अकाउंट से, रेंट या किराया खाते से टू रेंट अकाउंट ऐसे बोल सकते हैं। तो जो दस हजार का अमाउंट है वो पूर्वदत्त किराए में आ जाएगा उधर, और इधर रेंट अकाउंट में भी दस हजार आ जाएगा। उसी प्रकार से और हम डेप्रिसिएशन को भी ले सकते हैं। डेप्रिसिएशन का मतलब ये होता है, ये एक प्रकार का हमारे व्यवसाय के लिए हानि होती है। डेप्रिसिएशन हमेशा हानि ही होती है, उससे हमको कभी लाभ नहीं होता। वो इसलिए कि मान लीजिए हमने कुछ फर्नीचर खरीदा या हमने कोई मोटर गाड़ी खरीदी, अगर हम उसको फिर से बेचने जाएंगे मार्केट में तो वो हमको उस रेट में नहीं मिलता है। मतलब जितने साल हमारे पास रही है, जितने दिन भी हमारे पास रही है, तो उस वो उसके कारण वो थोड़ा सा घिस गया है या टूट फूट हो गया है, तो हम जब उसको बेचेंगे तो उसका कुछ तो उसकी वैल्यू, कुछ तो उसका जो मूल्य है वो घट जाता है। डेप्रिशिएटेड वैल्यू रहती है, जो हाश हाश्रित वाली भी बोल सकते हैं हम उसको, वैल्यू भी बोल सकते हैं, वो रहता है। तो डेप्रिशिएटेड वैल्यू रहता है, तो ये हमेशा एसेट्स पे लगता है, ये हमेशा संपत्ति पे रखता है। तो डेप्रिसिएशन की एंट्री क्या हो जाएगी, हास खाता डेबिट संपत्ति खाते से। अगर किसी फर्नीचर को हमने खरीदा दस हज़ार में और उसमें बोल रहे हैं कि दस प्रतिशत का हमको हास लगाना है, तो कितना हो जाएगा, दस हज़ार का दस प्रतिशत एक हज़ार हो जाएगा, और फिर उस एक हज़ार को हम डाल देंगे डेप्रिसिएशन अकाउंट में।